हलो फ्रेंड साहे मप्रती, वेलकम बैक टू आर चैनल प्लांट से स्पेस, आज हम शेयर करेंगे प्लांट टैक्स बनाना जो की गार्डनिंग में आपकी काफी हेल्प करेंगे प्लांट टैक्स आपको ऑनलाइन भी मिल जाएंगे लेकिन घर पर आसानी से इनको आप तयार कर सकते हैं उसके लिए आपको चाहिए कोई भी वेस्ट प्लास्टिक बॉटल या आप टिन केन जो की कोल्ड रिंग्स की केन होती है टिन की वो भी आप ले सकते हैं लेकिन वो थोड़ा शार्प होती है और हाथ में कट लगने का उनसे डर रहता है तो आप कोशिश कीजे कि इस तरह की वेस्ट बॉटल का ही यूज़ करें तो यह हमारी एक DIY किया था हमने दिवाली पर तो यह वेस्ट रखा हुआ था इसी से ही हम प्लांटेक्स बनाएंगे उसके लिए आप इस तरह के पीसिस कट कर लीज़े जितना बड़ा आपको प्लांट का नेम मेंशन करना है इस पे प्लांटेक्स वो होते हैं जिस पे हम प और फ्लावरिंग के बाद हमें फिर याद नहीं रहेगा कि कौन से प्लांट का कलर कौन सा था तो फिर हमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन होगा इसलिए यह हम कलर से इन पे ना मेंशन कर देते हैं उससे प्लांट की आप बहुत पहचान कर सकते हैं तो इस तरह से यह प्लांट उस पर पढ़ती है direct तो आप कोशिश कीजिए कि आप acrylic paint से या फिर fabric color से ही इस तरह से ये चिट्स जो है इसको तयार कीजिए अब ये छोटी-छोटी हमने plant eggs तयार कर लिए हैं और अब इन पर हम इनी color से name mention कर देते हैं जो जो color से हमारे पास क्रसेंथिमम के उनों पर हम इनका नाम इस तरह से लिख देते हैं और जैसे सीट्स आप ग्रो करते हैं जीनिया के आने वाला मौसम जो है अब समर सीट्स ग्रो होंगे गर्मियों के जो बीज हैं उनके लिए भी आप तयार कर सकते हैं तो इस तरह से यह लो पॉम-पॉम यह भी आप से शेयर किया हुआ इसके बेबी प्लांट न ने फॉते तयार कर रहे हैं तो इसमें हर पोट में हम इस तरह से mtion कर देंगे और नेस है यह पूर्णे से आया था हमारे लिए गिफ्ट प्लांट हमने आप से शेयर वी किया था वीडियो आपको description box में मिल जाएगी तो देखिए इसको भी हमने mention कर दिया है नेक्स्ट है yellow spider ये spider crescentimum है तो इसको mention कर देते हैं इनसे ये फायदा है कि baby plants grow करने हो या cuttings grow करनी हो तो हमें पता रहेगा कि कौनसा ये color है अब ये last year के जितने भी tags आप देख रहे हैं देखिए last year हमने तयार किये थे और इस बार ऐसे के ऐसे ही हैं ये बिल्कुल भी fade नहीं हुए हैं और इनी की बज़े से हम plants का जो color है वो याद रख पाते हैं तो इस तरह के जो plant tags होते हैं बहुत help करते हैं आपकी तो gardening में ये जानकारी भी आपकी काफी help करेगी और ये सारे नए हैं जो अभी हमने इस बार तयार किये हैं और जब भी seeds grow करें उनके लिए भी आप इस तरह के ये plant tags तयार कर सकते हैं एक comment काफी आ रहा है कि क्या baby plants भी flowers देते हैं अब देखिए एक छोटा सा baby plant है जो कि हमारी नजर इस पर गई है तो आप इस पर flower आ रहा है तो इसमें आप खुद ही देख सकते हैं कि baby plants में भी flowering हो जाती है थोड़ा लेट होती है लेकिन हो जाती है और baby plants को separate करना जरूरी नहीं है आप चाहे तो ऐसे ही growth करने दे और चाहे तो उनसे नएने पौधे आप तयार कर लीजिए हमारे पास काफी comments थे तो यह answer करना हमने जरूरी समझा आप जैसे कि हम chrysanthemum पर work कर रहे थे तो अभी एक नजर पड़ी एक छोटे से lizard पर ये एक fence lizard है जो कि अभी एक falcon bird जो कि एक तरह का चीडियों का भेडिया होता है वो चीडियों का शिकार करता है पक्षी ही होता है एक तरह का चीडियों का बाज होता है तो वो छोड़ी मोटी छिपकली या छोड़ी छोड़ी चीडियों का शिकार करता है तो वो अभी एकदम से यहाँ पर आया और एकदम से उड़ गया तो अभी हमने देखा कि शायद वो इसी कही शिकार करने आया होगा और उसने शायद इसको नुकसान पहुचाया होगा लेकिन वो ले नहीं जा पाया तो यह अभी देखा तो यह मरा हुआ हमें एक छोटा सा ल वीडियो जरूर चेह कीजिए अगर आपने अभी तक वीडियो नहीं देखी है तो जो गिर्गिट होते हैं जो यह लिजार्ड फैमिली होती है यह अकसर मिट्टी में जो कि गिर्गिट वाले लिजार्ड हैं यह मिट्टी में अंडे देते हैं और फिर उसको ठक देते हैं और ये वीडियो इसलिए आप से शेयर करें हैं कि आपको इस तरह का कोई जीव मिलता है तो उसको इस तरह से आप बेकार उसके शरीर को ना होने दें सोयल से कवर कर दें कहीं पर साप जगे अच्छी जगे देखकर और इसकी उपर एक पत्थर रख दें जिससे कोई भी जो डॉक्स वगरा है इसको नुकसान ना पहुचा पाएं आज की वीडियो कैसी लगी जरूर बताएए थैंक यू